हेलो दोस्तों, ये मैंने थोड़ा थोड़ा बचा हुआ कपड़ा लिया है, इसको हम यूज़ कर कर बहुत ही प्यारा सा doormat बनाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारा सा doormat. इस तरीके से देखो, हम इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में ऐसे हमें इसकी कटिंग करनी है। जो हम ये पट्टी कट कर रहे हैं फ्रेंड्स, इस पट्टी की तीन इंच चौड़ाई है, तीन इंच लंबाई है। ऐसे हमें जो दो कलर का कपड़ा लिया इन सबको ऐसे तैयार करेंगे। अब हमें एक प्लास्टिक का थैला चाहिए। प्लास्टिक के थैले को मैंने सर्कल के अंदर कट कर लिया है। अब हम इसके अंदर डिजाइन्स बनाएंगे। इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ से हमने दो बार फोल्ड किया है। किसी भारी वस्तु से इसको जमा लेंगे ताकि इसके अंदर निशान बन जाए। एक साइड से हमें एक बार फोल्ड करना है। यहाँ से हम इसको पेंसिल से पक्का कर लेंगे। इस तरीके से ये जो निशान बना रहे हैं, इसके अंदर हमें एक त्रिभुज बनाएंगे, एक सीधा और एक उल्टा। आमने सामने दो त्रिभुज बनाएंगे। तो दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं या फिर मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो इस तरीके से जो एक्स्ट्रा लाइनिंग है वो हम इस तरीके से इसको रेज कर देंगे और इसके अंदर एक स्टार की शेप बच जाएगी। उसको हम एक डिज़ाइन बनाएंगे डोरमैट्स का। अब जो हमने ये बाहर की आउटलाइन है इसको हम गहरा कर लेंगे ताकि हमें दिखाई दे दे भी कौन सी लाइनिंग कहाँ पे है। तो इसके अंदर हमें बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइंस बनाना है। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक देखें ताकि लास्ट तक आपको स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझ में आ जाए कि किस तरीके से हमने ये प्यारा सा डोरमैट्स है वो बनाकर तैयार किया है। तो इस तरीके से मैंने इसको कवर कर लिया है। देखो, अब यहाँ से हम कतरन को लेंगे, ऐसे हम इसको फोल्ड करेंगे। देखो, इस तरीके से बंटना है, बंट के इसके ऊपर अटैच करना है। अब हम ब्लू कतरन लेंगे, इसको हम अंगूठे की सहायता से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। अब देखो, जो बीच का जहाँ पे स्टार की शेप बन रही है वहाँ पे हमें जो क्रीम गोल्डन वाली कतरन है वो एक लगानी है और बाकी के अंदर हमें ब्लू कतरन लगानी है इस तरीके से। और जो ये निशान से बन रहे हैं स्टार की शेप की डिज़ाइन बनी है वहाँ पे हम हर बार गोल्ड कतरन लगाएंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, इसका जो फर्स्ट राउंड है वो हम कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास में भी इस तरीके से थोड़ी बहुत बची हुई कतरन है तो आप उससे बहुत ही प्यारा सा कंफर्टेबल doormat बना सकते हो बिल्कुल ही ईजिली तरीके से। तो ऐसे देखो, यहाँ तक मैंने इसको कवर कर दिया है सिलाई करते हुए। अब हम यहाँ पे जहाँ पे मैंने पहले गोल्डन कतरन लगाई है वहीं पे फिर से गोल्डन कतरन को लगाऊंगी इस तरीके से। देखो, यहाँ पे ये एक लगा ली। अब हम सेम इसी तरीके से इसको कवर करेंगे, बनते जाएँगे और सिलाई से इसको कवर करते जाएँगे। तो दोस्तों सिर्फ ये अंगूठे की सहायता से ही बंट लगेंगे, अदर ये बंट लगाएँगे तो बिल्कुल भी शेप नहीं आएगी। ऐसे फ्रेंड्स मैंने पूरे एक राउंड को कंप्लीट कर लिया है। देखो कितना ही शानदार इसका डिज़ाइंस आया है। अब हमें क्या करना है, देखो इसको हम किस तरीके से यहाँ से कतरन को पकड़ेंगे और बंटेंगे गोल्डन को। अब जहाँ पे मैंने एक गोल्डन कतरन लगाई है, अब वहाँ पे मैं दो लगाऊंगी। इस तरीके से देखो जो मैंने पहले सिलाई से कवर किया है वहाँ से हम उस सिलाई को कवर करते हुए, ताकि पहले वाली सिलाई है वो हमारी बिल्कुल भी ना दिखे, वहाँ पे अब मैं दो लगाऊंगी। अब यहाँ पे हमें फिर से जो ब्लू कतरन है उसको लगाएंगे, सिलाई से अटैच करेंगे। ऐसे फ्रेंड्स देखो जो हमारी गोल्डन वाली कतरन है वो डिज़ाइन है वो बड़ा होता जाएगा। जैसे पहले मैंने एक लगाई, फिर दो लगाई, फिर तीसरे राउंड में तीन लगाऊंगी, फिर चौथे में चार, पांचवें में पाँच। इस तरीके से जो गोल्डन कतरन है वो बढ़ती जाएगी और जो ब्लू वाली कतरन है वो हमारी घटती जाएगी। ऐसे फ्रेंड्स हम इसको राउंड को कंप्लीट करेंगे इस तरीके से। देखो तो दोस्तों हमें बहुत ही ध्यान से इसकी सिलाई करनी है और बिल्कुल ही हम बारीक सिलाई करेंगे और हम इसको एक जगह से दूसरी जगह भी उठाकर रख सकते हैं। इस तरीके से देखो फ्रेंड्स मैंने इसको काफ़ी कंप्लीट कर लिया है। देखो दो राउंड इसके ले लिए हैं, कितने ही शानदार लग रहे हैं। देखो इसी तरीके से हम पूरा doormat बनाएंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त इसका डिज़ाइंस बनकर तैयार होगा। तो दोस्तों देखो जितना ये देखने में खूबसूरत लग रहा है उतना ही ये बनाने में आसान है। इसको हम बिल्कुल ही ईजिली तरीके से बना सकते हैं, बट एक बार थोड़ा सा हमें समझ में आ जाए कि किस तरीके से ये बंट लगाते हैं कतरन के। बस कतरन को बंट लगाना आया और हमारा doormat बनाना मुझे आया। इस तरीके से ये बहुत ही आसान है। इसको हम एक जगह से दूसरी जगह से भी आसान तरीके से रख सकते हैं। और फ्रेंड्स इसको हम वॉशिंग मशीन में भी वॉश कर सकते हैं। अगर हम इसको हाथ से वॉश करना चाहते हैं तो हाथ से भी इसको वॉश कर सकते हैं, इसका कुछ भी ख़राब नहीं होगा। बट फ्रेंड्स थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर जब भी आप कोई डोरमेट्स का डिज़ाइन बनाते हो तो इसके अंदर थोड़ा सा इतना ध्यान रखना है कि कहीं कलर फेड ना हो जाए। जैसे हम इसको धोएंगे तो जो हमारा कोई डार्क कलर है, कोई फीका कलर है, इस तरीके से कोई कलर आएगा तो वो दो, एक दूसरे के ऊपर है वो चढ़ जाएगा, तो हमारी जो डिज़ाइंस है डोरमेट्स की वो बहुत ही ख़राब सी हो जाएगी, ऐसे उथल पुथल सी हो जाएगी, पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा डिज़ाइंस कहाँ पे आया है। इस तरीके से देखो फ्रेंड्स कितना इसका अच्छा डिज़ाइन आ रहा है। ऐसे ऐसे हम इसको कवर करेंगे। देखो जो हमारी गोल्डन है वो बढ़ती गई है और जो ब्लू है वो घटती गई है। लास्ट में ब्लू का एक कतरन आ गया है। अब हमें क्या करना है, देखो फ्रेंड्स इसी तरीके से जो बीच का एरिया बचा है इसको हम ऐसे ही गोल्ड कतरन को लेंगे और इसको कवर करेंगे। अगर फ्रेंड्स आप इसकी जगह गोल्ड की जगह अगर आप ब्लू भी करना चाहते हो तो यहाँ पे आप ब्लू से भी इसको कवर कर सकते हो, तो भी आपका ये बहुत ही प्यारा सा एक डिज़ाइन बनकर तैयार होगा।
तो दोस्तों आज की ये वीडियो है वो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपकी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के अंदर आपको ये डोरमैट्स डिज़ाइन है वो ज़रूर ही पसंद आएगा, क्योंकि ये डिज़ाइन ही ऐसा बनाया है जो हर एक महिलाएँ इसको पसंद करेगी। क्योंकि काफ़ी महिलाएँ ऐसी होती है जो हर एक चीज़ बनाना काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है, सोचती है कि हम ऐसे ही फ्री बैठे क्या कर रहे हैं, जो हम सिलाई करते हैं काफ़ी कपड़ा बच जाता है, काम में नहीं आ रहा है, तो उसको हम काम में लेकर बहुत ही अच्छा सा आइडिया तैयार करते हैं। जैसे कोई डोरमैट्स डिज़ाइन बना लिया या फिर बैग बना ली, दरी बना ली, तो काफ़ी डिज़ाइंस अपने काम में ले सकते हैं। इस तरीके से फ्रेंड्स जो बीच का इसका एरिया बचा है इसको हम ऐसे ही एक पीस को लेंगे, बंट लगाएंगे और इसको ऐसे ही कवर करेंगे इस तरीके से। तो दोस्तों आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिए। अगर आप इसको मल्टी कलर से बनाना चाहते हो तो आप इसको मल्टी कलर से भी बना सकते हो। जैसे मैंने ये गोल्डन की पत्तियां लगाई है, यहाँ पे इसको गोल्डन को भी बंद कर सकते हो, बीच के अंदर कोई और कलर भी आप जॉइंट कर सकते हो इस तरीके से। तो इसके साथ ही फ्रेंड्स हमारा ये प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो गया है। कितना ही शानदार लग रहा है, ये देखो कितना ही अच्छा इसका डिज़ाइन आया है। Bye friends, thanks for watching, फिर मिलते हैं।